नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं रिलायंस जियो कंपनी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि एक्सपर्ट का ये कहना है कि रिलायंस जियो का प्राइस हाइक करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये रिलायंस जियो की तरफ से कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट निकल के नहीं आया है, लेकिन जो भी मार्केट के एक्सपर्ट है उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है। आपको पता है रिलायंस जियो हो सकता है कि 2023 साल के अंदर ही अपने आईपीओ लॉन्च करे। आईपीओ का मतलब है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग्स, जो स्टॉक मार्केट इंडियन जो स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ पर रिलायंस जियो लिस्ट हो सकते हैं और आप खुद जियो के कुछ शेयर जो है वो परचेस कर सकते हैं। लेकिन इन्वेस्टर्स उतना ज़्यादा इंटरेस्टेड जियो के ऊपर नहीं होंगे अगर जियो अपने प्लान्स का प्राइस हाइक इमीडिएट बेसिस पर ना करे। पूरा जो स्टैटिस्टिक्स है इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, जियो का क्या खराब दिन यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है, क्या प्रॉफिटेबिलिटी के मामले में जियो जो है वो पीछे रहने वाले हैं। पूरा डिटेल्स अगर आपको जानना है, अगर आप रिलायंस जियो के ग्राहक है और रिलायंस जियो के फ्यूचर के बारे में जानना है तो डेफिनेटली वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों recently quarter two of financial year 2023, इसका मतलब जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये जो तीन महीना है, इस तीन महीने के जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर रिलायंस जियो की तरफ से पब्लिश किया गया है। और इस तीन महीने के अंदर रिलायंस जियो कितना प्रॉफिट गेन किया है, उनके एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स कितना है, पूरा जो डिटेल्स है यहाँ पर पब्लिश किया गया है। दोस्तों एक्सपर्ट का ये मानना था कि रिलायंस जियो का जो एआरपीयू मतलब एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स है वो एक सौ अस्सी रुपये क्रॉस कर जाएंगे, लेकिन फाइनली ऐसा नहीं हुआ। रिलायंस जियो के एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स जो एक सौ पचहत्तर दशमलव सात रुपये था क्वार्टर वन के अंदर, वो क्वार्टर टू के अंदर एक सौ सतहत्तर दशमलव दो रुपये यहाँ पर हो चुका है। मतलब सिर्फ दो रुपये के आसपास यहाँ पर उनके एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स बढ़ा है, जो एक सौ अस्सी रुपये भी क्रॉस कर जाएंगे ऐसे हमें लग रहा था। अगर मैं एयरटेल कंपनी की बात करता हूं तो ऑलमोस्ट एक सौ नब्बे रुपए के आसपास उनका एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स पहुंच गया। मतलब सबसे ज्यादा amount of average revenue per user जो है वो एयरटेल यहाँ पर गेन किया है। तो इससे आपको क्या लगता है, क्या रिलायंस जियो के अंदर प्रॉफिट कम हो गया है, क्या रिलायंस जियो के अंदर ग्रोथ नहीं हो रहा है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर मैं प्रॉफिटेबिलिटी की बात करता हूं तो रिलायंस जियो भारत के अंदर सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल टेलीकॉम कंपनी है। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक जो मेनली रिलायंस जियो की तरफ से पब्लिश किया गया है, क्वार्टर वन के अंदर रिलायंस जियो का नेट प्रॉफिट था, मैं प्रॉफिट की बात करता हूं, नेट प्रॉफिट था चार हजार पांच सौ तीस करोड़ रुपए, जो अभी क्वार्टर टू मतलब इस क्वार्टर के अंदर जो पब्लिश किया गया है यहाँ पर हो चुका है चार हजार सात सौ उनतीस करोड़ रुपए। मतलब काफी ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी के मामले में रिलायंस जियो काफी आगे है। सेकेंड पोजीशन पर आते हैं एयरटेल। आपको पता है एयरटेल का जो प्रॉफिटेबिलिटी काफी ज्यादा अमाउंट ऑफ बढ़ा है, क्योंकि क्वार्टर वन के अंदर एयरटेल का जो टोटल प्रॉफिट था वो था सोलह सौ सात करोड़ रुपए, जो क्वार्टर टू के अंदर बढ़कर दो हजार एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए हो चुका है। तो सोलह सौ सात से दो हजार एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए, मतलब यहाँ पर एक ह्यूज ग्रोथ जो है वो एयरटेल के प्रॉफिट के ऊपर देखने के लिए मिला है, क्योंकि उनका जो एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स है वो भी यहाँ पर बढ़ा है। लेकिन रिलायंस जियो के अंदर एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स तो उतना ज़्यादा नहीं बढ़ा है, लेकिन प्रॉफिट जो है वो एयरटेल से दुगने से भी ज़्यादा है। लेकिन एक्सपर्ट का ये मानना है कि इन्वेस्टर्स रिलायंस जियो के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहेंगे। इसके पीछे का जो मेन कारण है, आप एक कंपनी के अंदर इन्वेस्ट क्यों करना चाहते हैं? आप चाहते हैं कि आप जो पैसे उस कंपनी के अंदर लगाए हैं वो जल्दी से जल्दी ग्रो हो, जल्दी से जल्दी बढ़े।
रिलायंस जियो एक बहुत ही स्टेबल कंपनी है, लेकिन अगर मैं ग्रोथ की बात करता हूँ उससे एयरटेल कंपनी का ग्रोथ परसेंटेज के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा है। रिलायंस जियो का ग्रोथ सिंपली 4500 करोड़ रुपए से प्रॉफिट जो 4700 करोड़ रुपए के अंदर गया है, जहां पर एयरटेल का 1600 करोड़ से 2100 करोड़ गया है। तो यहाँ पर ग्रोथ परसेंटेज की अगर मैं बात करता हूँ तो एयरटेल कस्टमर्स को ज़्यादा रिटर्न दे रहा है। अगर मैं इन्वेस्टर्स की बात करता हूँ, एयरटेल इन्वेस्टर्स को ज़्यादा रिटर्न दे रहा है as compare to Reliance Jio. Reliance Jio बहुत ज़्यादा स्टेबल कंपनी है, लेकिन रिलायंस जियो के अंदर जो मेनली ग्रोथ है वो उतना ज़्यादा नहीं है जो अमाउंट ऑफ ग्रोथ यहाँ पर एयरटेल यहाँ पर दिखा रहा है। उसी के साथ साथ एक्सपर्ट का ये मानना है कि मेनली दिसंबर महीने के अंदर third round of price hike हो जाएंगे। एयरटेल और Vodafone Idea first time price hike करेंगे, उसके बाद रिलायंस जियो भी अपने प्लान्स का प्राइस हाइक करेंगे, जिसके लिए रिलायंस जियो का एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स दो सौ रुपये तक चले जाएंगे और उनके जो नेट प्रॉफिट है वो पाँच हज़ार करोड़ रुपए क्रॉस कर जाएंगे। मतलब क्वार्टरली पाँच हज़ार करोड़ रुपए का प्रॉफिट, मतलब साल में बीस से पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का प्रॉफिट, ये कम बिल्कुल भी नहीं होता है। और अगर मैं टेलीकॉम कंपनी के प्रोस्पेक्टिव से देखता हूँ तो ये काफ़ी काफ़ी बड़ा अमाउंट ऑफ प्रॉफिट है जो रिलायंस जियो यहाँ पर जनरेट कर पा रहा है। तो रिलायंस जियो के अंदर हो सकता है कि हमें बहुत ही जल्दी एक बहुत ही बड़ा प्राइस हाइक यहाँ पर देखने के लिए मिले। हमें अभी देखते हैं कब ये प्राइस हाइक होते हैं और किस तरीके से कस्टमर्स जो है इसे मेनली एक्सेप्ट करते हैं। और आपको पता है रिलायंस जियो ऑलरेडी अपने फाइव जी सर्विसेज को पाँच सिटी के अंदर चालू कर दिया है और आने वाले टाइम के अंदर पूरे भारत फाइव जी से कवर करने वाला है और मेनली फाइव जी ऐसे के साथ जा रहा है, मतलब पूरे तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो रिलायंस जियो खुद से बना रहे हैं। इसके लिए काफ़ी ज़्यादा अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट जो है वो रिलायंस जियो यहाँ पर कर रहा है और इसी कारण से रिलायंस जियो के जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो अभी के टाइम के अंदर थोड़ा डगमगा रहा है, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है। बहुत ही बड़ा कंपनी है, बहुत ही बड़ा कंपनी का सपोर्ट जो है हमें रिलायंस जियो के अंदर देखने के लिए मिला है और आने वाले टाइम के अंदर डेफिनेटली एक अच्छा परफॉर्मेंस जो है वो जियो डेफिनेटली करेंगे। अभी देखते हैं फ्यूचर में क्या कुछ होते हैं, लेकिन आपका ओपिनियन क्या है इसके बारे में डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। यही सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसे कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।